अब अपने अगला सब्जक्ट स्टार्ट करते हैं यह फोरेस्ट यूटिलाइजेशन अगर राजस्थान ACF की बात करें तो आपकी जो यूनिट 5 है और यूनिट 6 है से लिवस की पूरा फोरेस्ट यूटिलाइजेशन इसी में है उन्होंने डारेक्ट टर्म दे करके तो इतनो बॉटनी और एनाटोमी को यूटिलाइजेशन के बाद कवर किया जाएगा एक एक वीडियो के हैं यह यहाँ पर फोरेस्ट यूटिलाइजेशन कंबाइंड रूप से जो यूनिट अपनी 5-6 है उन्हें कवर करेंगे अगले 6 वीडियो में वीडियो थोड़ा कम होंगे 35-40 मिनिट के आसपास रखा जाएगा जिससे आपको थोड़ा आसान जाए इनको वाज करना क्योंकि जब डेड़ या दो गंटी के हो जाते हैं थोड़ा धिक्कत आ जाती है यहाँ पर अपनी जो बेसिक रिफ्रेंस बुक है वो अपनी त्रिवहन महता ही रहेगी क् इसी बुक से निकलेंगे रिमैनिंग सिंग के लिए जो हाँ जरूरी है तो अधर बुक ही है पांच-छे रिफ्रेंस बुक और हैं उनका कंटेंट अगर जहां नेसेसरी लगा वो लिया गया है लेकिन अपना बेसिक ही रहेगा अब यहाँ पर रहा अपना यूनिट इसक्रिप्शन का कोई परपस नहीं है इसी में जो अपना पहला आता है यह जो लॉगिंग है कनवर्जन है और यह जो फिलिंग रूल और उसके मैथाड है इसको इस वीडियो में डिसकस कर लेंगे आपके जो नोट्स होंगे उसमें यह जो जिस टाइप से लेक्चर आएं होता क्या है रेखो अभी तक हम क्या पढ़ चुके हैं सबसे पहले जो हमने कवर किया था वो था सिल्वी कल्चर सिल्वी कल्चर में एक पढ़ा था रीजनरेशन जो इसे बोलते है आर्टिफिचल नैच्रल रीजनरेशन इसके बाद फिर हमने पेड़ों के लालन पालन वा काम है इसके लिए हमने एक अलग सब्जेक्ट पढ़ा था जिससे पढ़ा था सिल्वी कल्चर सिस्टम तो यह जो सिल्वी सिस्टम है इसमें हमने इनको पेड़ों को काटने का काम कर लिया था लेकिन अभी हमने उनको काटने के बाद कुछ स्टड़ी नहीं किया कि काटने क के बाद वो पेड कहा गए अगर यहां पर इनको मेजरमेंट से डाटा की जरूरत पड़ी तो उसे हमने कर लिया था forest mensuration में है अगर कुछ अधर चीजों की जरूरत पड़ी जैसे के management से रिलेटर है तो उन्हें हमने forest management में पड़ लिया था अब जो अपना forest utilization वाला पार्ट है वो यही है इसमें एक तो पार्ट है कि यह पीड़ों को कैसे काटा जाए यानि कि उनकी harvesting कैसे की जाए तो उनकी जो harvesting है यानकी पीड़ों को काटने की filling है उसके method से related है बुचाया आप जो पुराने तरीके हैं वो य तो नहीं होगे पेड़ के साथ उसकी branches वगएर होती है तो इन सबको आठाना पड़ता है उनकी जो बार्क है उसको remove करना पड़ता है क्योंकि अगर यह लंबे टाम तक बनी रहेगी तो insect attack वगएर है कर देते हैं तो दूसरा part है इनको convert करने का convert करने के बाद अब यह लौक यह से जो wood cut रहा है उसे transport करके हम एक बड़े area में लेके आएंगे जिसे बोलते है forest depot forest depot इसका purpose यही है कि जो अपने को आगे की step करने है वो हम हर जगाए छूटी छूटी area में तो जाके नहीं कर सकते हैं तो खासकर यहां पर इनको अगर store करना है long time तक तो जो storage का काम है व तो उसे भी यहां करेंगे लकड़ी को अगर कुछ chemical treatment देना है तो उसे हम यहीं पर करेंगे इसके बाद लकड़ी की जो grading करनी होती कि A grade की यह B grade की यह C grade की लकड़ी जो है उसकी grading यहीं पर की जाएगी इसके बाद forest department इसकी grading के हिसाब से इसकी care कर देगा oxygen कर देगा बोली लगा देगा और फिर जो factory वाले खरीद के लेके जाएंगे industry वाले खरीद के ले जाएंगे तो अपना उनका आगे का काम है तो यहां यह जो forest utilization है इसका काम है पीड़ों की harvesting से लेकर के उनके last में disposal तक disposal मतलब हमने पैसे लेकर के उनने लकड़ी पकड़ा दी अब बोजाने हमारी side से वो dispose हो चुकी है timber तो harvesting से लेकर के उसके disposal तक की जो study है जो methods है जो process है उस पूरे की जो just framework के अंडर आते है उसे हम बोलते है forest utilization तो इसमें अपने step क्या क्या आ जाएंगे एक तो रहेगा उसका अपना harvesting का काम चाहे वो manual करें या machine से करें फिर दूसरा है इसके फिर हम क्या करेंगे इसका transportation transportation के बाद हम इसे लेकर किया कहा जाएंगे डिपो की आसपास तो फिर हम जब डिपो वाला chapter पढ़ेंगे तब देखेंगे कि डिपो किस टाइप क्यों होते हैं कितने methods हैं डिपो के उस चीज़ को और बैसी काम करेंगे या transportation के टाइप वगरा study क करेंगे डिपो में पहुंचने के बाद फिर हम इसकी करेंगे क्या grading वगरा करेंगे इनकी यहीं पर जो seasoning आप पढ़ोगे air seasoning तो जो seasoning है या wood preservation है तो जो कुछ कोई factory है इसने सबसाची की मत दी यह लेके गई और फिर इसका काम है तो हमारा काम जो है वो यहां तक का है हमने उसे dispose कर दिया अब वो company जाने है उसका काम जाने है हलाकि company में जो paper है और pulp making है paper manufacturing है उसे थोड़ा बहुत हम पढ़ लेते हैं यहां पर forestry में लेकिन वो forest utilization का एक side part हो गया जिसे थोड़ा जिनने extra knowledge की जरूरत होती तो वो भी पढ़ लेते तो इसलिए यहां paper और pulp making को थोड़ा बहुत देख लेते कि अखिर कैसा बनता है general knowledge के लिए लेकिन forest utilization अपना यहां optional तक मतला अपनी जो वूड है उसे dispose कर दी अपना काम खताम हो गया तो यहां सबसे जो पहला काम आया वो आया अपने को पेड़ों को काटना और उनको convert करना मतला वो लकड़ी को पेड़ों को काटो और प्रोने जो भी अपने converge है उसके काम में करेंगे तो इसको कैसे इसको simplicity के लिए हम सबसे पहले तो यह देखेंगे कि काटने के लिए यान काटने के बाद उस लौक को rolling करना क्योंकि बड़े-बड़े लौक होते हैं तो हाथ से तो नहीं किया सकते हैं तो इसके लिए जो tools हैं उनको इस्टडी करते हैं इन मैसे एक-एक करके ने tool को लि लेते हैं तो सबसे पहले तो अपना जो tool आती है कुलारी क्योंकि अगर पु कुलाली सी काम करेंगे लकली को अगर लॉग है उसको फाढ़ने का काम किया जा स्पलिट करना हैзя यह सब भी गरविंग करना हैसे कुं करते हैं कुलाली के रजे ही थ्रू करेंगी अपर एक्स के थ्रू अब यहांいやंपर करेंगे अ फ्रेम है और दूसरा होता यह मेटल का तो यह जो अपनी इंडियन वाली है इनकी जो होना होता है राउंड गोल वाला तो आपने अकसर घाउंस से रेलेटड होंगे तो पता होगा का गोल के साथ क्या होता कि उनमें कहीं से भी आराम से कोई डंडा चीला और उसमें लगा दिया तो अपनी कुलहाली काम करने लगती लेकिन इसके साथ यह दिखा थे कि कई बार यह कुलहाली जो है जैसे इसका जो ब्लेड है वो ब्लेड कई बार इधर उधर मोव कर जाता अगर सही से नहीं फसी ब्लेड ब्लेड इसे एज ब्लेड यह तो खाली प्लेड की चीज़ा है यह आप समझते हो कुलहाली के बारे में अगर दूसरा कोई अपने पास कुछ्टन आ सकता है तो वह यह आता है इसके बेट पर जो हैड है यानिकि जो मैटल वाला पार्ट है उसके बेट पर तो यू पुटी से गए तो वह ना कटने वाले हैं खासकर जीर से दो क्लो अपने जन्राल बेट है लेकिन अगर बार ही है तो बढ़ा लेते हैं धाई कि लो दूसरा हैंडल के साइज की बात की जाए तो यह लगवाग एक मीटर की हाइट का होता है 90 संटीमीटर या एक मीटर की बरकाम नहीं हो सकता है लेकिन जो चॉपिंग वाला उसे आपको ऐसा चाहिए जो चाकू भी ना हो और को लाड़ी भी ना हो उसके कहीं बीच का हो जो आपको एक बराबर फूर्स दे सके किसी चीज को हड़ को काटने के लिए तो यहां पर इस टाइप का जो बिल है बिल से ही की जाती है जंकल में हम जो वीडिंग क्लीणिंग करते हैं तो जो कलिम्बार होते हैं उनको काटने के लिया उसे हैं थ्वड़ा आसन जाता है इस तीसरा अपन जो सबसे ज़्यादा स्वहने वाला टॉल है फ्रेस्ट में वह है यह सौ अब सौ के बारे में यहाँ आपन दो important things को पढ़ेंगे पहला तो देखेंगे सौ के type और दूसरा है सौ से related उसकी teeth यह जो दांत हैं उसके जो tooth होते हैं उन्हें इनमें अगर पहली सौ दिखा जाए तो इसे बूलते हैं cross cut saw cross cut का मतलब वो जो इसको जो cut करता हो पूरा cross saw आर पार हो तो cross cut saw थोड़ी बड़ी saw होती है जिसमें दो आदमी लग गया एक इधर लग गया दूसरा इधर लग गया तो इस type से move करके cut लेते हैं तो अपनी पहली saw हो गई cross cut saw इसी के हम tooth की भी बात कर लेते हैं क्योंकि यह comma नहीं हर saw में यही मिलेंगे तो saw में जो teeth होते हैं दांक जो होते हैं वो दो type के होते हैं एक होती है pack tooth और दूसरी होती है records tooth देखो यह जो saw की जो teeth है इनका काम क्या है इनका पहला काम है कि जो लकड़ी है beauty काई जहां पर यह मोग कर रहा हूं इसमें क्या होंगे fiverr race तो इनका पहला तो काम है इन्लेशी को break करना और उन्हें काट जो break हो रहा है उन्हें break कर तो जो कट रहा है उन्हें काट दो दूसरा क्या है जिन रेषों को काट इस जो डरार है जिसमेंसे आप बना रहा है जिसे कर्फ बोला जाता है उस कर्फ से बाहर खीच के लेकर आ जाओ अब यही दो काम है अगर पैग टू थिंग है जो पहली वाली है इसमें जो दांत है वो सबके सब दांत एक ही टाइप के होते हैं सबका एंगल बिल्कुल सेम होगा एक ही टाइप के दांत है तो इसमें सभी दांत वही काम कर रहा होते हैं काटने का और तोलने का भी काम कर रहा है और उस जो कटा हुआ पार्ट है उस कर्फ से बाहर भी ले आने का काम कर रहा है जबकि एक जो दूसरी सौ है जिसे हम दूसरे टाइप का टीथ है जिसे रेकर टूथ बोलते हैं रेकर टूथ बोलते हैं उसमें यही काम दो अलग-अलग पार्ट करते हैं एक जो टूथ होता है इसका काम होता है कट करना जबकि जो दूसरा टूथ होता है इसका काम होता है यह जो आपका चिसल वाला यानकि जो कट वाला जो पार्ट है उसको वहां से उठा करके बाहर भैक देना इस कर्फ से तो इस टाइप से दो टाइप की टूथिंग होती है सो म है पहली सो हमने देख लिए क्रोस कट सो इसके अलावा तीन सो और हैं जोने हम जंगल में कॉमली यूज करते हैं उनमें दूसरी है बो सो बो मतलब अपना एरो हो या वो बो हो गया या इसे बोलते हैं वन मैं सो क्योंकि एक ही आदमी से पकड़ कर लेता है जब कि क्रोस कट सो को दो लोग चाहिए तीसरी सो जो है उसे बोलते हैं हम प्रूनिंग सो इसमें जो प्रूनिंग वर्क है वो किया जाता है जैसी कि अपने लखड़ी की जो में ब्रांच के साथ जो साइड ब्रांच थी उन्हें कट करने काम आती है या पर जो फोरेस्ट अपने एरिया जैं उनमें जब plant की height जाता है और आप वहां तक नहीं पहुंच सकते हैं तो इसी pruning saw पे एक डंडा लगा कर कि आप यहां पर 80 के थूपी से चला लेते हो तो इस टाइप से pruning saw हो गई आपकी थड़ यहां cross cut saw में एक बात और आती है इसके length वाला मुद्दा आता है यहां पर अगर आपके पास time है तो आपने याद रखो कि usually जब जो अपना log है जिसे जो log है जिसे काट रहा है अगर उसका log का length of saw diameter of stem तो यहां पर यह का 30 cm का diameter का अगर stem है तो उसकी जो saw है उसकी length कितनी होनी चाहिए तो इस पर related जो है यह ICR वालों को याद रखने होते है जो राजिस्थान वाले है उनमें ऐसे typical question नहीं आए यहां पर आपकी हो गई है 300 cross cut saw pruning saw bow saw या one एक चौथी और होती है जिसे बोलते हम power saw जिसमें एक इस टाइप की एक machine होगी जहां पर blade जो है वो अपनी यहां पर move कर रहे होगी और यहां पर एक छोटा सा engine लगा होगा जिसमें वो चालू कर देते हैं और यह काट देती है cable charge saw के टाइप नहीं है और भी है बट यह है कि हमारे जो forest के लिए जो purpose है उनमें इन चार से काम हो जाता है इससे जदा के देखने की जरूरत नहीं है और आज के टाइम पर तो यह भी चारों यूज नहीं करते हैं जब mechanization हो गया यहाँ पर cutting से related एक और important बात है वो है terminology खासकर जो saw से related terminology जो अपनी saw है यानि कि इसमें जो tooth है जैसे कि यहाँ पर जो tooth बना दी है इनके दात बना दी है saw के यह ले लो तो इससे related हैं जैसे कि यह इसका क्या face है कि इसका part क्या हो गया base है अब यहाँ पर एक दात और दूसरे दात के बीच का जो space है इससे बोलते हम space इसके बाद ही है एक term और आ जाता है gulet gulet का मतलब यान कि जो space है उससे और gulet में क्या sense होता है जैसे आपके पास यह दात है इस type का एक अब इसमें आपके जो ऊपर की spacing है वो थोड़ी कम है यान कि यह point और इसका base है उस वो लगवाग एक ही direction में अगर यह 90 पे है कुछ में यह थोड़ा इधर आ जाता है तो किसमें यह gulet जो है वो इसकी angle से थोड़ा measure करते कि इसका top और इसका base इधर का starting में कहां पर है तो यह चीज़ है कि entire opening between two adjacent teeth दो adjacent teeth के बीच में जो opening है उसे क्या बोलते है दूसरा इसके एक जो sense है वो यह भी है कि जैसे आपके यह एक दात है यह दूसरा यह दात है तो यह जो बीच की जो opening है आपकी यह वाला जो part है इस वाले हिस्थी को भी गulet बोला जाता है तीसरा आता है pitch पिच का क्या है कि यह जो अपने दात देखोंगे टीथ यह बिलकुल एक लाइन में नहीं होते हैं कुछ क्या होंगे कि एक दाए side दूसरी byset यह थोड़ा इधर उधर set होते हैं means teeth जो है वो दोनों side में bent होते हैं तो bent जो होते हैं side में bent होते हैं उसे तो बोल दिया set लेकिन pitch का जो sense है वो है कि यह जो teeth है देखो यह इसमें कोई means यह इसकी अलग pitch है यह teeth की बिलकुल अलग pitch है और यह जो इस type के teeth है उसकी बिलकुल अलग pitch है तो यह pitch होता है वो इनका जो phase किस type का है उस से related है सेट मतलब यह साइड में कितने जुके हैं. इसके बाद जो term आता है. कर्फ. कर्फ का मतलाब होता है. यह जब काठता है तो यह जो दराण सी बनती है. कटाई की तो उस कटान को बोलते है कर्फ. सबसे ज़द़ आप से जो कुस्टन पूछा जाता है. वो इसके कर्फ से ही पूछा जै है अभी तक कर्फ या फिर इसकी जो पिछ है उस पर पिछ से है एक तर्म होता है गेज आपने सुना होगा जैसे ट्रैन τα वाइन गेज यह मीटर गेज तो 143 numer wage का मतलब क्या है कि पट्री कितनी मौती हैं जैसे यह है तो एक तो यह है और दूसरी पट्री यह है मैं इस कbenोगी है तो अपने मौटा ही इस ऐसुए梦 कने यहां पर ICR बालों को सभी term याद रखने हैं लेकिन जो state PSC की दे रहा हैं वो कम से कम pitch, set और curve को तो याद रखे ही रखे हैं अधर time रख सकते हैं बड़ डिपेंड करता है कि आपके पास कितना time है अब इसके अलावा और अपने पास क्या टूल है एक तो आता है जो यहां पर जब लखड़ी को फाड़ते हैं तो यहां पर बीच में वेज लगा देते हैं दूसरा है can't hook, can't hook में क्या होता है कि जैसे बड़े जो लॉग होते हैं जब उन्हें rolling करनी होते हैं गुमाना होता है इस type के roll करना हो तो उसको कैसे किया जाए हां से नहीं किया जा स लिए, move करवाने के लिए तो कैसे पकड़ोगे lock को क्योंकि भारी है तो पकड़ना कई बार आसान नहीं जाता है तो इसके लिए पकड़ने के लिए pickrooms एक और टूल होता है जिसमें इस node को वहां पर एक जोड़ से मार दिया तो अंदर घुस जाता है और पर खचोर के लिए चले जाते हैं अब इसका साथ में एक conversion के time पर और काम किया जाता है वो किया जाता है बार्क को remove करना बार्क remove क्यों करते हैं कि बार्क बहुत ही softwood part है और पेड़ को एक बार काट दिया तो बहुत सारे जो insects हैं possible है कि वह इंसेक्ट बार्क पर attack कर दें और एक बार उनने बा कि दो टूल है एक तो debarking spade अगर ये spade जैसा है तो इसे हम बोलते है debarking spade और अगर ये इस टाइप का चाकूल मान की चलो बना लिया spade जैसा नहीं है तो इसे बोलते है debarking knife अब यहाँ पर अपने पास वो tool हो गए है जो हमें generally forest में जरूरत पढ़ती है इनमें दो ती न आपस में बढ़ से जाते हैं ये दो होते हैं जो एक दूसरे में घुसे हुए तो इससे क्या होता है कि हाइट मैजर आसानी से कर सकता है किसी लॉग की उठाने क次 लिए ये लॉग हो का आपको दीखी रहा है तो लोग आरहम सो लॉग को लेके hook करके उसे लिये चले जाते है आपने एक बात और दिखाऊगा कि जब हम पेड़ों को काटते हैं तो पेड़ों को काटते समय रसी को यूज़ किया जाता है उसके पीछे region है कि हम चाहते हैं जैसे यहाँ पर है अगर यह पेड़ इधर गिर गिर गिया इस direction में तो यह जो आपका जो भी property है उसको damage कर सकता है तो आप चाहते हो कि पेड़ गिर है वो specific direction में ही गिर है तो उसे specific direction में गिरानी के लिए आपको क्या काना होता है कुछ तो यहाँ पर filling के method है दूसरा यहाँ पर उसको एक side से पुल कर देते हैं जिससे वो इधर को ही आता है तो जो पुल करोगे अब इंसान तो पकड़ के खड़ा नहीं रहेगा तो उसके लिए कुछ टूल यूज करे जाएंगे इनमें एक होता stem tightener और दूसरा होता cable puller तो यह जो दूनों टूल है इन्हें भी यूज किया जाता है जिससे पेड़ों को एक side गिराया जा सके हैं आज के time पर यह जो अपना filling work है यान कि जो tool यूज करेंगे जिनकों तो filling work में जो कर रहे थे बहुत बहुत पुराने हो गया आज कर जहां mechanization पढ़ा गया है तो वहां पर एक बड़ी JCV जैसी मसीन लेके आते हैं और यह चंद सेकंड में पूरा पूरा उड़ा के चला जाता है अब यहां अपने filling वाला part है वो तो हो गया कि हाँ भी कौन-कौन से tool यूज करेंगे tool अपने देख लिया अब बात आती है कि आखर ठीक है लगड़ी काटनी है तो किस season में काटेंगे क्योंकि हमारे लिए season भी important है ऐसा क्यों है क्योंकि जब आप लगड़ी काटने चाते हैं पोज आप central इंडिया में हो peninsular इंडिया में हो और आप लगड़ी काटने गाया और आप गर्मियों में चले गाया तो क्योंकि जंगल में कोई आपके लिए hand pump या बोर पैल करके नहीं रखा है और नहीं वहां पर बिसलरी वाले पानी की supply करते हैं आप जब वहां पर को short transportation जो करते हैं उसमें तो उनको भी चारा और लगड़ी चाहिए तो गर्मियों में वह available नहीं हो पाएगा और गर्मियों में हार्स हो जाएगा पतापड़ा दोचार मजदूर गर्मियों से मर गए तो इस वजए से हम वहां की जो adverse condition है उसको भी ध्यान में रखके ये decide करेंगे कि आखिर हमें बिड़ कम काटने चाहिए तो अब जैसे कि मैंने बोला कि जो अपना plan या पैनिंसुलर इंडिया है उसमें हमारे लिए जो सबसे फैबरेवल सीजन है वो जैसे अपने बोला कि गर्मियों के टाइम पे तो नहीं कर सकते फर इसके बाद आ जाता अपना मानसुन मानसुन में भी नहीं कर पाते क्योंकि दर बारिस हो रही होती है तो अपने लिए जो फैबरेवल सीजन होता है वो शुरू होता है अक्टूबर से यानि कि मानसुन के बाद से लेकर के मार्च तक गर्मियों के शुरू होने से पहले तक जिसमें ज़्यदा गर्मी नहीं है तो कम पानी में भी कम चल जाता है और दूसरा क्योंकि मानसुन भी खतब हुआ तो जो नदी नाले भरे हुए है तो हमारे जो जानवर जो चाहिए ट्रांस्पूर्ट इस इनकाम में उनके लिए पानी की कोई दिक्त नहीं है जरने बगरे चालो हो जाते हैं तो मजदूर बगरे लेवर फोर्स उनको भी वार्टर सप्लाई इसली हो जाती है इसी टाइप से अगर हमाले की बात की जाए तो वहाँ पर देखो नवंबर दिसमर में तो शुरू आथ हो गई बर्फवारी की और यह विँए बर्फवारी है वो बर्फ पर गलना सुरू करेंगे मार्च अप्रेल में तो सर्दियों के टाइम पर तो करना पॉसीवाल है नहीं तो उनकी यहाँ करेंगे गर्मियों में क्योंकि बारिस में भर दिक्ता आ जाती हैं यह लेंड वेट बगरेगी तो इनकी हाँ अप्रेल के औरवर्ड फरम कटाई करना शुरू करते है अब अपना यह आजता है कि ठीक है हमने टूल देख लिए किन से पेड़ों को काटेंगे कब काटेंगे लेकिन अब काटना कैसे है तो यहाँ पर क्योंकि फोरेस्ट में जो सबसे बड़ा इसू है वो है लकड़ी की बरवादी का वुट का वेस्टेज बहुच जथा होता है दूसरी बात आपने देखा होगा कि जो वुट है उसकी जो क्वालिटी है वो सबसे जदा बेटर क्वालिटी कहा होती है इस पार्ट में और यही काटेंगे तो अगर हमने इसी को किसी उंचाई से काट दे तो यह जो इंपोर्टेंट पार्ट था वो तो बरवाद हो गया तो इसके लिए लखड़ी की बरवादी ना हो इसके लिए कुछ रूल बनाए गए है कि हम कैसे लखड़ी को कम बरवाद किये उसे असानी से काट दे तो पहला इनका यह है कि जब हम लखड़ी को काटें तो कोशिस करें कि जितनी जमीन के नजदीक से काट सके है उतनी जमी भल है कि काटने से पहले क्योंकि अगर डारेक्ट काट दिया तो इसमें डेमेज बहुत जदा होता क्योंकि जब गिरता है तो डारेक्ट टच में जो है वो इसकी पहले छूटी वाली ब्रांच जाती है तो पेड को काटने से पहले हम जो इसकी जो ब्रांचेज है उनको कट कर लेंगे जिससे अपने lock को damage कम से काम हो तो इस टाइप से हम इस को स्टाइब कर लिया थर्ड मैसर्ड यह है कि हम क्योंकि forest area कटाई करना है तो forest में कोई plan तो मिलता नहीं है तो हम कोसिस करेंगे कि देखो अगर हमने यहां से टॉप से नीचे की तरफ किया तो क्या होगा जो पेड़ यहां पर होगा इसे हम पठकेंगे इसकी साइड तो एक तो यह जो गरने का एरिया है वो कम है इधर जैदा हो जाएगा दूसरा यहां के पेड़ काट चुके हैं तो अब जब यहां का पेड़ काट के इधर गरेगा तो यहां डैमेज करने के लिए बरबाद करने के लिए इसके पास कुछ है नहीं तो इस टाप से जो एक पेड जब कटता है तो जब दूसरी पेड़ों पर गड़ता है तो दूसरों को जो डेमेज कर देता उसके चांसे यहां कम होते हैं हां स्टार्टिंग करेंगे तब दो चार हो जाएगे वह छोड़ों लेकिन मैजोर्टी को इसी टाइप से कम किया सकता है तो यहां पर हमेशा जो हिल से उनकी टॉप से बॉटम तक मतलब नीचे की साइड की तरह हम करते हैं लॉपिंग बिफोर फिलिंग इसे हम देख चुके कोई एज है और यह पेड़ एज पर खड़ा है तो बोला इसे काटने का कोई मतलब नहीं है क्योंकि अगर यह इदर गिरा तो ठीक है नहीं तो पूरा मैनत परवाद अगर यह इदर गिर गया तो इस टाइप की दिक्कत है दूसरा एज पर कई वार एरोजन मगर की चीज़ रही है तो यह लखड़ाई लखड़ी की जो कटाई वाला काम है इसे रोक दो क्यों क्योंकि तब आपको कंफर्ब नहीं होता कि पीड किस करवट गिरेगा और जब आपको उसके गिरने का कंफर्ब नहीं है तो क्योंकि अगर जिस साइट पीड खड़े है उस साइट गिर तो वो दूसरों की जो कीमती लकडी है उसे बरबाद कर देगा और हमें उसे इस पेस्पिक डारेक्शन में ही किराना है तो इसलिए हम स्ट्रोंग हवा की करडिशन में भी पेड़ों की कटाई नहीं करेंगे तो यह तो रहा फिलिंग रूल इसके बात आते हैं कुछ करते हैं तो इसमें अपना परफ़स तो यही कि पेड़ों को किसी स्पेस्पिक डारेक्शन में ही करने दे तो इसके लिए क्या करेंगे कि सबसे पहले तो जो भी पेड़ को काटना है यहां पर 45 डिगरी की नॉच बना के हम इसे काट देंगे और ध्यान रखेंगे कि पेड इसी बान देते हैं मतलब कुछ उंचाई पर 5-10 मीटर की और लकडी से थोड़ा उन जो केबल पुलर था उससे हम काट लेते हैं मतलब थोड़ा खीच लेते हैं तो जैसी इधर से काटना शुरू करेंगे तो यह जैसी इसका सेंटर इधर से कटा यह पिर टपक जाएगा ग पूरा बरबाद हो गया दूसरा क्योंकि कुलहाली को बिल्कुल जमीन पर नहीं काटा जा सकता है जैसे यह पिर है तो उसे कुछ उंचाई पर ही काटना पड़ेगा यहाँ पर लगवा गया यहाँ पर काटना पड़ेगा तो आप कुछ तो एक तो स्टंप हाइट जो है व साईट से हम कुलहाडी से हम इसे काट रगए हैं और कुछ सेंटर तक लेके जाएंगे फिर दूसरी साईट हम आरी से काट देंगे जो अपनी आरी में इंडिया में ने क्योंकि हमारे हाँ जो फूरेस्ट है वो मिक्स है जहां पर हमारे हाँ सॉफ्ट वोड है और प्लान्टे मितलब सॉफ्ट वोड वाले हैं यानि कॉनिफर्स हैं और उनकी प्योर प्लान्टेशन है वहां मेकनाईजिशन यूज कर सकते हैं तो इस टाइप 15-20% का होता वो बिलकुल खताम हो गया और ये तेजी से बहुत करता है तो ये इसके मधड़ जो हो गया कि हम कैसे काटने के जो रूल है वो हो गया अब बेसिकली यहां पर आप देख रहा है हम जो काट रहा है वो उपर के पार्ट काट रहा है हम नीचे रूट को टच भी नहीं करता है इसके पीछे रीजन ये है क्योंकि रूट हमारे लिए ज़्यदा कॉमर्सियल इंपोटेंट की नहीं है है आप जितने रूट को लेके जाओगे उनको जो एक्स्ट्रेक्शन में जितनी अनर्जी लगी है जितना मनी उनके एक्स्ट्रेक्शन में लगी उतने उनकी मार्केट वैलू नहीं है इसलिए हम नहीं निकालते हैं लेकिन कुछ है जैसी कि अपना डलवर्जिया जो इसमें सेंडल बूड है यानि कि चंदन है खेर है अकेसिया है और कुछ केस में अपना जो डलवर्जिया शिस्टू वगर है उसनकी वूड को भी कभी कभी यूज कर लेते हैं लेकिन बेसिकली आप याद रखो कि यहाँ पर खेर है और संडल बूड है संडल बूड और खेर और कभी कभी अपना काम होता है उसको लॉग को बनाना है यह है क्या देखो जंगल से जो हमने पेड काटे है पेड़ तो सीधा सपोज यह पेड़ रहा लेकन यह जो पेड़ है इसके साथ एक तो क्या है इसकी बार्थ दूसरा इसमें बहुत सारी है ब्रांचेज कई बार उपर वाली जो ब्रांचेज है वो पूरी नहीं कटती है खासकर यह छोटी छोटी है कौनी फर्स बगर है मैं तो फिर इसको हमें क्या करना होता है ब्रांचेज बगर को भी साफ कर देते हैं इसके साथ यह तो है पेड़ बड़ा सपोज यह है तीस मीटर हाइट का अब तीस मीटर हाइट का अपने पास ट्रांसपोर्टीशन का कोई सिस्टम ही नहीं है तो अपने पास जैसे साथ पुछ ट्रक है वो दस मीटर हाइट की ही लगड़ी ले जा सकता है तो क्या किया जाएगा इसको कट किया जाएगा दस मीटर भाई दस मीटर के तो इस ताइप से डिडूस कर दिया जाएगा दूद्रा यह डिफक्तर पार्ट है उसे वहीपर निकाल दिया जाएगा क्यों जिस्से अपने जो ट्रांसपोर्टेशन का जो मठडीरिय वे थोड़ा साइज में काम हो थो ट्रांसपोर्टेसन सब्साइब चौस्ट उपड़ जाएगा और उसे मार्केट की रिक्वार्मेंट के साफ़ साफ में एड़ेट कर लेते हैं थर्ड आता है अपना कनवर्जन का परपाजी है कि अगर हमें और भी इसको जो साइज जो से रिड्यूस करना है कि फिर हम उसे सीधे की सीधे अपने जो फ्लैंक है जिसमें भी अपने को फाइनल कनवर्ट करना है उसमें वहीं फोरेस्ट एरिया में ही कनवर्ट कर लेते हैं यह अपने इस लेक्टर की जो फ्रस्ट स्लाइड की जो पिक्चर थी उसमें भी यही दिखाया गया यह देखो पूरे पूरे इस्टूर टिंबर है जिनकी एक तो आपने क की requirement होगे किसी industry की यहाँ पर इसका size देखो यह round होगा लेकिन इन्होने से यहाँ पर इस type से एक marking दिख रही आपको यानि कि इसको convert करके किसी industry की specific उसको shape दे दिया जा चुका है अब जब convert करते हैं तो conversion में हम कुछ specific size हैं जो common popular जो term है उन्हें देख लेती क्योंकि इन पर question आए इनमें आपने एक तो दिखा होगा plank इस type का जो लकडी का फटा होता है फटा बनाने को हम क्या बोलते हैं wooden plank या wooden slab इससे term use किया जाता है plank यह plank term कई बार पुछा जा चुका है दूसरा होता है अपना जो common चीज है लकडी के जो लंबे-लंबे से डंडे से होते हैं ने बोलते हैं अपन पॉम पूल इसके साथ आपने दो term और पड़े होंगे इनमें एक होती है beam और दूसरी होती है scantling लेको beam होती है लकडी का बड़ा जो कम सकम 4 मीटर की height हो यह द्यान रखो 4 मीटर की इसकी कम सकम length हो और इसका जो cross section का जो area मतलब ये वाला या ये वाला दोनों ही लगवक 15 cm बाद 15 cm से जएदा हो छोटे ना हो लेकिन अगर यह तुससे थोड़े छोटे है मतलब इस type की जो पतले पतले से चोटे चोटे जो आपको मिल जाती जब actual में जब लकड़ी की खटाई की जाती है तो वो beam ही बनाते है लेकिन beam के साथ जो side वाले जो part है उनसे चोटे चोटे जो फटे से निकलाते हैं उन्हें बोलते हम scantling तो यहाँ पर यह चारो टर्म है इनको याद रखना है क्योंकि यह काफी important है इसी में जो अपने train है क्योंकि आज की time पर तो जरूरत नहीं है लेकिन पुराने time पर जब conversion होता तो train की पट्रियों के लिए मैं लिए यह use करते थे हैं तो उसके लिए उसी time पर scantling की जाती थी यह जो beam बनाई जाती थी वो उसी के साब से बनाई जाती थी तो क्योंकि train की पट्रियों आज के time पर चार टाइप की चलती है जिसमें एक अपनी है light है फिर narrow gauge है meter gauge है, broad gauge है अब क्योंकि यह जो चार टर्म है इनका अपने subject से तो linkage नहीं है लेकिन यह tribun mehta की book में दे रखा है और दे रखा है तो फिर जो teachers हैं उनकी नजर पढ़ जाती है और उन पर question आ जाते है तो इन पर भी question पूछ लिया है question उन्होंने यहाँ पर आपको इसका size है उस पर पूछा है इसमें जो आपसे सीधा सीधा size याद रखना जो आपको वो याद रखना है meter gauge का और broad gauge का broad gauge में यह है लंबाई जो है इसकी है वो है 275 आपको पूरा याद रखने की जरूद नहीं है यह याद रखो कि यह है 275 यह है 183 यह है तो कैसे याद रख सकते हो 150, 180 और 275 बस इतने data याद रख लो तो समझ में जाता है कि height का है तो जो अपने इनके question आते हैं उसको इस हिसाब सापन segregate कर लेते हैं अब आते हैं अपने इसके sawbing वाले मुद्दे पर जब लकड़ी को saw किया जाता काटा जाता है हरवेच उसके time पर machine mechanization के time पर conversion के time पर तो उस time पर इसके saw करने के 4 तरीके होते हैं या usually हमें syllabus में question नहीं आते हैं यहाँ पर एक ही तरीका है जिसमें question आते हैं वो आता है quarter saw लेको काटने के 4 तरीके हैं इसमें एक है live saw pen saw, rift saw यह तरीके दे रहे होंगे जैसे rift saw में क्या करेंगे हम यह जो काटेंगे इस पहले लखड़ी के हम 4 फटे बनाएंगे मतलब जो log उसको 4 piece में बाटेंगे फिर हर piece को ऐसे खड़े खड़े करके अपने plank निकाल देंगे उसमें live saw में हम एक side से plank निकालना शुरू करते है इसमें आपको अलग-अलग तरीके दिख रहे होंगे इसमें इसकी वज़े से क्या होते है सभी के सभी plank लगवग एकी size की होते है यह जो quarter saw है इसमें क्या होगा पहले हम इसके 4 part करेंगे मतलब इसका क्या करेंगे quarter करेंगे इस quarter के बाद इसको quarter करने के बाद फिर हम उसके एक पीस को लेंगे और फिर उसके फटे निकालेंगे मतलब उसके plank निकालेंगे आपको बस इतना याद रखना है क्यों quarter saw हम है इसके 4 पीस करके उसके फटे बनाए जाते है बस अपना काम खतम तो यहाँ पर question जो आप सैंगे वो पूछा जाएगा कि grand की किस support में यह जो लकड़ी है इसमें जो fiber होते हैं वो grand बिल्कुल ऐसे होते हैं सीधे खड़े खड़े बाहर की तरफ जाते हैं तो जो quarter saw में जो फटे हैं वो सीधे grand के ही parallel में होते हैं इतना याद रखना अपना question निकल आया कि अबल यही question आते हैं कि वो grand के parallel में होते हैं अब अपना इस part का जो वीडियो है इस part का last part में चलते हैं जिसमें है लकड़ी की बरबादी देखो जितना भी अपने लकड़ी को काटा उसकी जो starting में filling थी filling से लेके फिर उसको convert किया तब बरबाद होगा होगा filling के time पे तो हुगा ही था फिर transportation करेंगे तो उस time पे कुछ truck से दुचा लकड़ी यह देरोदर चली जाती है कई बार truck पलाट गया तो damage होता है फिर उन्हाँ पर market तक जाएंगे फिर उसके कहीं कोई timber attack मतलब insect fish attack कर देंगे तो इस type चो कुल मिला के अगर देख लिया जाए तो हमारी जो लगवक 55% के आसपास बरबाद हो जाती है आप खुद सोचो कि आप कहां जो भी production हो रहा उसका अगर 55% बरबाद हो रहा तो उन्हों से बोला गया कि ये लकली की जो बरबाद ही है उसे रोगना चाहिए हमें क्योंकि हमारे forest पर प्रेशर जएदा है डिमांड जएदा है सप्लाई हो नहीं पा रही है और सप्लाई की तो जरूरत ही नहीं है हमारे पास जो है अगर बरबादी कम कर दें तो हम काफी सप्लाई को वैसी बढ़ा देंगे तो उस टाइम पर इन्होंने कुछ लोगों को बिठाला उन्होंने recommendation की ये है और उसने की recommendation के base पर यहाँ पर जो बटोट है जम्बू कस्मीर में तो वहाँ पर एक logging training center खुला गया इस training center का जो objective था वो यही था क्योंकि लकली काटते तो मजदूर है तो मजदूरों को सिखाया जाए कि लकली को कैसे better तरीके से काटा जाए जिससे जब पेर कटनी के बाद गिरे तो किस direction में गरे तो जो आपको filling rule बताए थे कि आप पाली में उपर से नीचे की तरफ काट के चाओगे आप बैटर है कुलहरी की जगाए आप सो से काटोगे तो यह सारे जो चीज़ें चल रही है वो कहीं न कहीं यह logic training center की ही देन है क्योंकि यह उस पर पर कर रहा है जिससे इसका जो best stage है उसे कम किया जा सके है तो आप पर इस पर कुशन आ जाता है कि यह कहाँ पर है बटोट में इसके कुशन आई हुए है अब इससे पहले क्योंकि बटोट में नहरू जी ने जो किया यह तो ऐसा तो नहीं कि सबसे पहले यह करके गए इससे पहले भी काम चल रहाए थे तो वहाँ पर जो अपना first जो second five year plan था second five year plan में भी इसी टाइप की मुद्दा चल रहाए थे तो उसी टाइम पर यहाँ पर दो थे हवर और केरो लीफ यह जो पत्ती थी इन्होंने भी लॉगिंग पर यह बूला था कि वेस्टेज का मुझाना चाहिए तो उसके लिए इन्होंने एक लॉगिंग ब्रांच से स्टैबलाइज की थी इन्हों कोई अपने लिए जएधा सेंस नहीं है एफ राई की ब्रांच का बस इतना याद रख लो कि किसी की थी हावर एंड केरो लीव की यह आईश्यार वालों के लिए तो मोस्ट इंपोर्टेंट है लेकिन राजस्थान वाले यह बटूट से काम चला लेंगे अब यह अभी तक इस पार्ट मागर कोई इसू रहा है तो आप बिल्कुल कोशन पूछी सकते हैं